तो यहाँ पे एक सर मिले हैं और पृथ्वीराज जी के जीवनी के बारे में उनसे कुछ जानते हैं। सर आपका नाम?
मेरा नाम राकेश कुमार है।
जी आप कुछ बता दीजिए।
और सबसे पहले मैं आपको अजय मेरू के बारे में बताता हूँ। ये क्या अजय मेरू राजा अजयपाल जी के नाम पे पड़ा, आप उस पर जूम करो इनके बारे में। ये क्या 700 शताब्दी के राजा थे। ये सबसे पहले इनका राजपाट सांबर में था। ये क्या करते हैं, सांबर से यानी चंद टुकड़ी के साथ में ये यहाँ आते हैं। यहाँ आने के बाद में ये जगह को देखते हैं, देखने के बाद में वापस जाते हैं और वापस जाने के बाद में ये अपनी सेनाओं को, यानी पहले इनका सांबर ही होता है, लेकिन सांबर से फिर उस राजधानी को हस्तांतरित करके ये यहाँ पे अजमेर स्थापित करते हैं। और इनका राजा अजयपाल जी ये सबसे एक बेस्ट इनका शिव भगवान शिव भक्त थे ये। तो शंकर भगवान, ऐसा कहा जाता है कि शंकर भगवान ने इनको साक्षात दर्शन भी दिए हैं राजा अजयपाल जी को। और इनका मतलब जो शासन इतना अच्छा चलता है कि जो अजमेर की प्रजा होती है, ये अजमेर की प्रजा इन्हीं के नाम पे अजय मेरू रख देती है। अजय का मतलब राजा अजयपाल जी और मेरू का मतलब होता है सुमेरु पर्वत, स्वर्ण जैसी आभा, जहाँ पे साक्षात देवराज इंद्र भगवान निवास करते हो। तो इस तरीके से इनका नाम अजय मेरू रख दिया गया। इस अजमेर का बसाने में भी इनका ही श्रेय जाता है इनको। ये क्या करते हैं, इनका शासन चलता है, इनका शासन अच्छा चलता है। अच्छा चलने के दौरान में क्या होता है कि ये शंकर भगवान के उपासक होते हैं, तो ये क्या पुष्कर या उसमें मंदिर में ये चले जाकर ये चले जाते हैं, उनकी भक्ति भाव में ये लीन होते हैं। अब क्या करते हैं कि इनके बाद में इनका ही पुत्र राजा अर्णवराज चौहान इस राजगद्दी पे बैठता है। राजा अर्णवराज चौहान राजगद्दी पे बैठने के बाद में शासन इतना अच्छा चलता है उनका, क्योंकि ये तो शिव उपासक होते हैं। अब क्या अर्णवराज चौहान जैसे राजगद्दी पे बैठते हैं तो उस टाइम से यानी एक मोहम्मद बहिलम खान नाम का जो एक जो बोलते हैं जिसको तुर्की, वो वहाँ से यानी विशाल सेना के साथ में यहाँ आता है। और यहाँ आने के बाद में, क्योंकि ये सांबर रहते थे तो पहले वहाँ से भी इनका विदेशी आक्रांता या पीछा करते थे, यहाँ आने के बाद में ऐसे जाना इनका शासन तो चल ही रहा था। अब क्या करते हैं कि इस तारागढ़ को इसका पौराणिक नाम कहा जाता है, इसको गढ़ बीटली, गढ़ बीटली और एक नागपाड़ है, इनके बीच में एक विशाल खाई है। तो ये क्या करता है, अर्णवराज चौहान जी उस टाइम का नेतृत्व करते हैं, तो सारी सेना को ये घेर कर अर्णवराज चौहान और पूरी चौहान सेना के माध्यम से गिरवा कर यहाँ लेके आते हैं। और नागपाड़ और गढ़ बीटली के बीच में इतना भयानक युद्ध होता है कि यहाँ पे मतलब खून की नदियाँ बह जाती है, किसी के हाथ कट गए, किसी के सर कट गए, ऐसे मतलब मांस मज्जा की इतनी दुर्गंध उठना स्टार्ट हो जाती है। तो फिर ये इनके सका सामंत वगैरह कहते हैं कि महाराज इनको आप क्लीन करवाओ। तो क्लीन करवाने के बाद में ये क्या करते हैं कि एक पहले इसी अजमेर में एक चंद्रा नदी बहती थी, तो उस चंद्रा नदी को ये काट के लेके आते हैं चौहान सेना के माध्यम से। जब चंद्रा नदी को काट के लेके आते हैं तो बहुत मतलब मांस मज्जा की दुर्गंध उठती है, तो पानी का प्रेशर चंद्रा चंद्रा नदी का इतना स्पीड से आता है कि वो सारी लाशों को बहा कर लेके चले जाता है। ये गढ़ बीटली और नागपाड़ इनके बीच में जो सेनाएं करती है, उन तुर्की सेनाओं को टोटली इस मांस मज्जा को खींच कर ये पूरा वहां लेके चलते हैं। जहाँ पे ये पानी एकत्रित होता है मांस मज्जा का, वहीं अर्णवराज चौहान ने आना सागर झील का निर्माण कराया, जो आपने आप नीचे जाके देखोगे तो आपको बहुत ही, अभी तो एडीए ने बहुत अच्छी डेवलप कर रखी है, तो वो वाली आना सागर झील। इनके बाद में क्या करता है कि अर्णवराज चौहान जिनके दो मतलब पत्नियां होती है, एक तो होती है मारवाड़ की और एक होती है इसकी चालुक्यों की। जो मारवाड़ की होती है उसका पुत्र बड़ा बड़ा होता है जगदेव, और सेकंड पे होते हैं बिसलदेव चौहान, जिसको विजय विजय चतुर्थ के नाम से जानते हैं।
जी।
और एक होता है ये चालुक्यों की राजकुमारी, जिसके पुत्र होते हैं सोमेश्वर चौहान, जो आगे चल के उनके पृथ्वीराज चौहान रिये होते हैं। अब इनमें क्या होता है कि जगदेव जगदेव क्या करता है कि शासन पाने के चक्कर में अपने ही पिताजी अर्णोराज चौहान की हत्या कर देता है और राजगद्दी पे बैठ जाता है। ये राजगद्दी पर बैठता है तो उसके बाद में क्या फिर बिसलदेव चौहान, यानी बिसलदेव चौहान को भी एक स्वर्णिम काल कहा जाता है। बिसलदेव चौहान को एक खुर रजोदर की पदवी थी, यानी जब चौहान सेना के साथ में जब वो निकलते थे युद्ध के लिए तो इतनी मतलब घोड़ों की टापों से इतनी धूल उड़ती थी कि मानो ये सूर्य भी होता है वो भी छिप जाता था, तो इसलिए उनको खुर रजोदर की पदवी थी।
हाँ।
आगे चलो मैं विग्रहराज चतुर्थ के बारे में बताता हूँ। यानी ये हैं बिसलसर, इन बिसलदेव चौहान ने बिसलसर का भी निर्माण करवाया, जो लमसम इसका ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे उद्यान लगाए, पेड़ पौधे वगैरह बनाया भी सही, लेकिन आज की यानी प्रेजेंट टाइम में आज देखो तो ये उजड़ गया, मतलब इन पे पाले वाले वगैरह सारा बस्ती बस्ती बन गई कर गई। एक इन्होंने टॉप मोस्ट बिसलपुर शिव मंदिर जो कोटा में, उन्होंने बिसलपुर का शिव मंदिर बनाया, जहाँ पे आज भी मीठे पानी की सप्लाई वहीं से होती है। और एक आता है सबसे टॉप मोस्ट पे संस्कृत पाठशाला है, जैसे नालंदा विश्वविद्यालय होता है, जैसे तक्षशिला होता है, तो वैसे ही ये adhai din ka, इसको बोलते हैं कि ये adhai din ka jhopada, ये adhai din ka jhopada होता है। ये adhai din ka jhopada कभी इसको adhai din ka jhopada नहीं कहते हैं, मतलब कि कुतुबुद्दीन ऐबक आने के बाद में इसको सिक्सटी होर तक यानी साठ घंटे तक इस पे चीनी हथौड़े चलाए, चीनी हथौड़े चले, इसलिए उसको मतलब डेढ़ दिन लगा, उसको ढाई दिन लगा तोड़ने में, तोड़ने में लगा सिर्फ, लेकिन बनाने में।
अच्छा अच्छा। ढाई दिन तोड़ने में लगा। हाँ हाँ।
और ये इतना भव्य था कि उस टाइम में, अभी तो इसको देखा जाए तो ये इसमें मतलब कम क्षेत्रफल में फैला हुआ है, लेकिन उस टाइम में यानी सम्राट पृथ्वीराज चौहान की भी शिक्षा दीक्षा उसी में हुई है।
खंडर हो चुका है। हाँ।
उस टाइम में ये संस्कृत पाठशाला है, दस बीघे में तो ये फैला हुआ था और दस हजार शिष्य एक साथ बैठकर उसमें शिक्षा दीक्षा लेते थे, जिसमें 82 प्रकार की अस्त्र अस्त्र शस्त्र विद्याएं सिखाई जाती थी उस टाइम में।
हाँ।
और माँ सरस्वती की बहुत भव्य प्रतिमा थी। ये था इन संस्कृत पाठशाला का, जिसमें मतलब ऐसे अस्त्र शस्त्र विद्याएं चलना है जो सम्राट पृथ्वीराज चौहान ने भी इसमें सीखी है, जैसे कि ये ए, सोते कैसे हैं, ढोल कैसे बजाते हैं, नाते मतलब कैसे सोते किस दिशा में है, ये मतलब हाथियों की भाषा में कैसे बातचीत करते हैं, वार्तालाप करते हैं, अस्त्र शस्त्र यानी किस हिसाब से भाला या तलवार अपने हाथ में अनुभव होता है उस हिसाब से उठाएं, कितने वेट की उठाएं, ये सारी अस्त्र शस्त्र विद्याएं इसमें सिखाई जाए, जिसमें एक भी थी शब्दभेदी बाण, लेकिन उस टाइम में कोई सिखाना नहीं जानता।
वो पूरा यहाँ समझाया जाता था।
ऐसे कहा जाता कि कोई महाभारत काल का किसी ने अश्वत्थामा ने सिखाया, और एक कहा जाता है कि कोई भीलों के कबीलों से सीखे, लेकिन मैं इसमें भीलों के कबीलों का मत देता हूँ, क्योंकि अश्वत्थामा तो एक महाभारत काल का थोड़ा पौराणिक चीज़ हो जाती है वो वाली।
हाँ वो बहुत ले हाँ।
भारतवर्ष में सबसे टॉपमोस्ट है एक तरह हिस्ट्री इनका रानी संयोगिता की। एक बार क्या होता है कि चंद्रवरदाई जी, यानी चंद्रवरदाई जी सम्राट पृथ्वीराज चौहान की आज्ञा पाकर कन्नौज के लिए, यानी एक कन्नौज, ये श्री राम यानी अयोध्या जाते हैं तो बीच में कन्नौज पड़ता है, तो ये क्या करते हैं कि उधर से होकर निकलता है तो जयचंद राठौड़।
हाँ।
अब ये होता है कि कवि का कोई शत्रु नहीं होता है, और ये इनकी चंद्रवरदाई जी की सबसे बेस्ट थी भवानी छंद, तो ये क्या करते हैं, कन्नौजपति जो जयचंद राठौड़ होता है वो उनको आग्रह करता है कि आप यहाँ पे रुको और हमको भवानी छंद सुनाओ अच्छा सा। लेकिन ये बोलते हैं कि मैं अभी सम्राट पृथ्वीराज चौहान की आज्ञा पाकर आया हूँ, मैं श्री राम के दर्शन करूंगा और उसके बाद में आते टाइम में रुकूंगा। तो ये ऐसी चीज़ ये बोलता है। अब क्या करते हैं, ये श्री राम के दर्शन पा करके ये कन्नौज रुकते हैं। कन्नौज रुकते हैं तो उनमें ये जो कन्नौजपति होता है वो उनकी छंद सुनने के लिए पूरी सभा लगती है। तो ये वो उसमें सुनाता है कि तू ही अन्नादि तू ही वन्नादि तू ही वाघ माया शिखर पे फुहारो तेरो ऐसे रूप न सोवनो तेरो, मतलब ऐसे करके उनको अपनी भवानी। अब क्या करते हैं कि उसमें पूरे दरबार में तालियां बजती है कि वाह क्या भवानी छंद सुनाया आपने चंद्रवरदाई जी ने। तो उसमें क्या करता है कि भवानी छंद तो सुनाते ही हैं, सुनाने के बाद में स्टॉप करके ये सम्राट पृथ्वीराज चौहान की बखान कर देते हैं, उनकी वीरता के गुण। जैसे बारह साल की उम्र में उन्होंने ऐसे शेर का शिकार किया। और अब कवि होते हैं, आपको मालूम है, कवि तो कवि के रूप में बताते हैं। बता दी, ये बता दी कि उनकी आंखों में इतनी तेज चमक है, शरीर उनका मतलब सात फीट जितना उसकी हाइट है, तम, कमर पे तलवार साठ के जी की रखते हैं, मतलब ऐसे ऐसे उनका बखान किया। तो उसी बीच में बैठी थी रानी संयोगिता। अब क्या करते हैं कि संयोगिता उस चीज़ पे अट्रैक्ट हो जाती है।
अच्छा,
अब वो सोचती है कि यार चंद्रवरदाई यानी इसका कवि भी इतना मोटा तगड़ा अष्टपुट सोने के आभूषण पहरा हुआ, तो पता नहीं सम्राट पृथ्वीराज चौहान कैसे होंगे।
मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं।
तो इस हिसाब से मतलब वो सम्राट पृथ्वीराज चौहान का बखान कर देता। तो उसी बीच में संयोगिता का क्या होता है कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान से अनुराग प्रेम हो जाता है। अनुराग प्रेम होता है तो वो भी बिना देखे, अब देखा नहीं था लेकिन उन्होंने ऐसा उनके बारे में वीरता का बखान ही सुना।
हाँ
अब क्या होता है कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान अब ये जो ये तो वहां से चले जाते हैं। अब संयोगिता क्या करती है कि अपने पिताजी से बोलती है, क्योंकि ये यज्ञ करवा रहे थे उस टाइम में जयचंद राठौड़, तो ये बोलती है अपने पिताजी को, बोलती है कि पिताजी आप मेरी शादी करवाओ सम्राट पृथ्वीराज चौहान से।
हाँ
लेकिन ये क्या होता है कि जो बिसलदेव चौहान है ना, और इन्हीं के एक यानी दादाजी, पिताजी या दादाजी थे इनके जयचंद राठौड़ के, विजय राजा या कुछ ऐसा नाम था उनका।
जी
तो इन्होंने विजयचंद को बिसलदेव चौहान ने मार रखा था। तो यानी चौहानों में इन्होंने पहले दुश्मनी ऐसे चलती आ रही थी इन्होंने।
हाँ, दुश्मनी थी।
तो इन्होंने क्या किया, यानी इन जयचंद राठौड़ ने, इन्होंने कहा कि मैं और मेरे मेरे दुश्मन से तुम्हारी शादी नहीं करवाऊंगा। तो ये क्या यज्ञ कर, करता तो है ही, ये पता नहीं कौन सा यज्ञ करता अश्व यज्ञ। तो उसी बीच में ये पूरे आमंत्रित यानी भारतवर्ष के जो राजा होता है टॉप मोस्ट टॉप मोस्ट जो भारत के जो टॉप मोस्ट राजा होता है वो सबको उन स्वयंवर आयोजित करता है, उन सबको उसमें आमंत्रित करता है।
स्वयंवर स्वयंवर रचा था उस टाइम। हाँ,
लेकिन सम्राट पृथ्वीराज चौहान को ये आमंत्रित नहीं करता और उनको नीचा दिखाने के लिए ये डोरमैन यानी चौकीदार के रूप में जो द्वारपाल होता है उन्हीं के रूप में इनकी प्रतिमा बनाता है।
नहीं करता।
और जहाँ पे लोग बाग ये जो जूते चप्पलें खोलते हैं महल के बाहर, वहाँ उनकी मूर्ति को मतलब स्थापित जो भी है वहाँ पे खड़ी कर देता है, ताकि कोई भी आएगा राजा तो ऐसा देखेगा अरे यार सम्राट पृथ्वीराज चौहान को तो इन्होंने चौकीदार बना के रखा हुआ है। तो फिर ऐसे ऐसे मतलब सम्राट पृथ्वीराज चौहान के बारे में अब ये क्या करती है कि संयोगिता अपने सहेली या उनके साथ में खत भिजवाती है कि आपका मतलब ऐसे ऐसे इनका हो रहा है और आपको भी आमंत्रित नहीं किया। तो क्या करते हैं सम्राट पृथ्वीराज चौहान या मतलब चंद टुकड़ी के साथ में, और फिर वो भी यहाँ आते हैं। अब कोई तो बोल मूर्ति के पीछे वो छुप भी जाते हैं और कोई तो बोलते हैं घोड़े पे भी ऐसे आकर उसको उठा के लेके चले जाते हैं। लेकिन इसमें मत दिया जाता है रासों में कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान की जो मूर्त होती है यानी स्मारक होता है, उनके पीछे ही वो खड़े रहते हैं।
और जैसे ही सम्राट पृथ्वीराज चौहान अब क्या करती है संयोगिता स्वयंवर जो माला होती है, अब जैसे ही वो अपने निकलती है उस सभा में तो सारे एक से बढ़कर एक चुनिंदा टॉपमोस्ट राजा खड़े होते हैं वहाँ पे कि हमारे गले में डाल दे, लेकिन वो निकलती है इधर इधर देखते लगते हैं वो किसी की नहीं डालती। उनको क्या फिर बाद में सम्राट पृथ्वीराज चौहान की वो जो डोरमैन वो दिखती है उनको स्मारक मूर्ति, तो उन्होंने सोचा कि अब तो कुछ है नहीं, तो उनको वही दिखती है मूर्ति, यानी मैंने इनको मान लिया बस अपना सम्राट, तो वो किसी के नहीं डालती है, जा करके माला उन्हीं के बीच में डाल देती है पृथ्वीराज चौहान जी के उनके गले, हाँ उन्हीं में डाल देती है।
मूर्ति को पहना दी है। हाँ। पृथ्वीराज जी मूर्ति के।
तो इतने में फिर सम्राट पृथ्वीराज चौहान निकलते हैं और उसको संयोगिता को हरण मतलब राहों में आने वाली बाधाओं का शरण करते हैं।
हाँ।
और हम इस सम्राट पृथ्वीराज चौहान के वंशज हैं, धरती के हैं, इसीलिए संयोगिता का भरी सभा में हरण करते हैं। ऐसे मतलब इनका वो कहा जाता है, डायलॉग है इनका।
अच्छा। डायलॉग है हाँ।
तो ऐसे फिर उठा करके वो वहां लेके जाते हैं। लेकिन उस टाइम में ये देख लो आपके चौ डेढ़ हजार के करीबन उसमें जो उनके जो सेना वो होते हैं, क्या नाम, सामंत वगैरह, और उनके सेना भी होती है चौहान सेना, वो खत्म होते हैं।
सामंत वगैरह हाँ। सैनिक सेनापति हाँ।
तो वो सेना खत्म होने के बाद में जब वो वापस आते हैं ना, पंद्रह सौ सतियाँ उस दिन जिंदा जलती है। तो इनको मतलब वो भी ठेस पहुंचती है कि मैंने ये क्या कर दिया कि मैंने एक की वजह से इतने मतलब पछतावना होता है उनको बाद में, ये ऐसा मिलता है ऐसा उल्लेख उसमें।
हाँ पश्चाताप हो गया।
ये था ग्यारह सौ बयासी का युद्ध, यानी महोबा वाला रुत युद्ध, जिसको एक रात का युद्ध कहते हैं। और महोबा की सेना भी आला उदल, यानी उतनी ऐसे कहा जाता है, गाया जाता है ऐसे कि बड़े लड़ैया महोबा वाले जाकी मार सही ना जाए, एक को मारे दो ही मर जाए, तीजा को खाई मर जाए। ऐसे महोबा के बारे में। अब क्या होता है कि जब इनका युद्ध होता है, जब ये तलवारबाजी आला और इनके बीच में इतनी भयानक चलती है कि सुबह से लमसम शाम होने वाली होती है, लेकिन उसका निर्णय नहीं निकलता युद्ध का। तो सम्राट पृथ्वीराज चौहान उसी में यानी उस टाइम के प्रसिद्ध होते हैं गुरु गोरखनाथ जी, वो इन इनको जो आला होता है उनको लेके चले जाते हैं और ये बोलते हैं कि अभी तक तो इसको भारतवर्ष की जरूरत है, इसलिए आला तू इसको छोड़। तो ऐसे तो फिर लेके चले जाते हैं। बाद में कहते हैं आला ने नाथपंथ स्वीकार कर लिया था। अब उस टाइम में ये क्या होता है, इतने मूर्छित हो जाते हैं ये कि मतलब ब्लड निकलने लग जाता है सम्राट पृथ्वीराज चौहान का, तो मूर्छित होकर ये नीचे गिर जाते हैं। तो पास में ही दूर खड़ा, अब ये क्या होता है कि वहां पे जो उस कुरुक्षेत्र में जैसे गिद्ध होते हैं ना, वो टूट टूट के इनका मांस नोचने लग जाते हैं सम्राट पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान जी का मांस नोचने लग जाते हैं।
पृथ्वीराज जी का। हाँ।
तो अब वो कराते हैं मतलब, तब इन्हीं के पास में यानी दूर कुछ इनके पास में इनका खास मित्र होता है संयम राज, वो देखता है तो ये देखता है कि ये क्या हो रहा है, उसमें भी थोड़ा प्राण होता है, लेकिन वो देखता है उठ के उतनी भी हालत नहीं होती, लेकिन जब वो देखता है कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान पे गिद्ध नोच रहे हैं, तो फिर वो उसमें रेंगते हुए जाता है और रेंगते हुए जाने के बाद में जमीन से कटार उठाता है और अपनी जांग में डाल करके फाड़ लेता है। फाड़ने के बाद में जो मांस के टुकड़े होते हैं वो इन गिद्धों पे फेंकता है और जब तक फेंकता है जब तक कि चौहान सेना नहीं आ जाती, फिर बाद में अंत तक वो फेंकता रहता है, फिर चौहान सेना आती है, अंत में ये तो एक्सपायर हो ही जाते हैं और फिर इस तरीके से सम्राट पृथ्वीराज चौहान को बचा लिया जाता है चौहान सेना माध्यम से।
अच्छा।
इसलिए इनका भी किरदार सबसे बेस्ट है, यानी आप इनको चाहे अपनी दोस्त के रूप में मान लो, देशभक्ति के बारे में मान लो, या अपना अपने सम्राट के बारे में मान लो, किसी भी बारे में मान लो आप, लेकिन बहुत अच्छा इन्होंने ये सहयोग दिया सम्राट पृथ्वीराज चौहान के बारे में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, जय सम्राट पृथ्वीराज चौहान।